खबर रिवा जीले से है जहां मड़ापुर्यम गोल्ड फाइनेंस लिमिटेड के पोर्व मैनेजर को पुलिस ने धोखा धड़ी के मामले में गिरफतार किया है जिससे पूछनाच करने के बाद नियायालाय में पेस किया तो पुलिस अभिरक्षा में जेल भेज दिया गया दरसल अमेहिया पुलिस ने मड़ापुर्यम फाइनेंस लिमिटेड साखा कॉलेज रोड रिवा में ग्राहक सुसेल कुमार पांडे निवासी रिवा का गिरवी रखा 362.6 ग्राम सोना जो उसी सोने में बैंक से रिंड लिया था ग्राहक की बिना जानकारी के उनकी अनुबस्तिती में उस सोने को तथ कालिन साखा प्रबंधक सोमेज एवं पूर्व साखा प्रबंधक कमलनयन मिश्रा द्वारा फर्जी तरीके से पूर्व साखा प्रबंध कमलनेयर मिश्रा, हिमानसो मिश्रा, हेमत विकास्तिवारी के नाम लगकर इनके नाम से बैंक साखा से लोन ले लिया गया तथा ग्राहक का सोना इनके नाम होने से फर्जी तरीके से वापस कर देने का रिकॉर्ड बैंक साखा प्रबंध को द्वारा किया गया था जिस पर अमनिया थाने में FIR कराई गई थी पुलिस ने 420, 409, 476, 476, 471, 120B, 109 के तहट अब रात पंजी बद कर तलास कर रही है मामले में आरोपी साखा प्रबंधक सोमेस, पितागो बालन, गोपी उम्र 25 वर्स लखनाव उत्तर प्रदेश से गिरफतार किया है आए सुनते हैं उक्त मामले मेडिसनलस पी अलन सोनकर ने क्या जानकारी दी है मैंज में एक लोकल अगी का मामला प्रबंधक सोमेस, जो वहां साखा प्रबंधक थे उन्होंने उस सोने पर खुद के लिए लौन अपनी मडि पुरम से सुईकरित करा लिया और उसकी रासी का अपने निजी उप्योग में लिया जिसकी जानकारी जो है विकास तिवारी को हुई जिसमें एक कमन लैन जो मिश्रा है वो भी इनके सहयोगी थे दोनों पर विकास की रिपोर्ट पर अपरात कर्मांग 279 आवलिक 22 429, 468, 471, 122 और 109 का भारती दंड विधान की धाराओं में अपरात पंजीवत किया गया था अपरात पंजीवत करने के बाद सोमेश जो है फरार हो गए थे कल थाना हमया ने इनको जो है दस्तियाब किया है गरिपतार किया है और उनसे पुस्ता चड़ रही है इंसा कितना करा फॉब्या है सोना था लेडि उसमें लांकर में था ना उसी लांकर के उपर से उन ने जो है लौन ले लिया था यह सोना मही पर जान थाना अमया का इसमें कितने आरोपी हैं जब इसमें दो आरोपी है